सो neet में 100 के अंदर रैंक कैसे लाया जाए? मतलब हर एक neet एस्पिरेंट का सपना होता है कि मतलब उसका जो नंबर है वो एक बहुत अच्छे गवर्नमेंट MBBS college में लगे, मोस्टली एम्स में लगे। सो हर एक neet एस्पिरेंट चाहता है कि उसकी प्रिपरेशन ऐसी हो कि वो जो है वो आराम से 100 के अंदर रैंक ला सके और टॉप मेडिकल कॉलेज में जा सके। तो उसके लिए आपको मोस्टली 5 टिप्स जो है वो फॉलो करनी है। सबसे पहले टिप की बात हम बात करते हैं, तो सबसे पहली टिप ये आती है कि ये जो प्रोसेस है 1 साल की या 2 साल की आप कहते हो, ये मैराथन भी है एंड स्प्रिंट भी है। मतलब आपको 2 साल या 1 साल कंसिस्टेंटली 6 to 8 hours पढ़ना ही पड़ेगा, उसी टाइम पे पढ़ना पड़ेगा एंड बार बार पढ़ना पड़ेगा विदाउट लूजिंग क्या कहते हैं उसे एक्साइटमेंट, विदाउट लूजिंग एंथुसियाज्म आपको बार बार कोशिश करनी पड़ेगी। तो साल का लगभग मतलब जब तक neet एग्जाम में 3 महीने नहीं बचते तब तक आपको कंसिस्टेंटली 4 to 6 our पढ़ना है, ठीक है, सेल्फ स्टडी करनी है। एंड जब neet के लिए 3 महीने रह जाते हैं, जब लास्ट के 3 मंथ बाकी रहते हैं, तो आपको जो है वो ये बूस्ट करना है, ये स्पीड अप करना है, मतलब स्प्रिंट करना है। मतलब जहां पे बाकी लोग फेल हो जाते हैं वहां पे आपको जो है वो 2 स्टेप आगे जाना है। मतलब आप लास्ट के 3 महीने में 6 से 8 घंटे पढ़ने लगोगे। मतलब अभी 4 to 6 our पढ़ रहे थे, अभी 6 से 8 घंटे पढ़ने लगोगे या 8 से 10 घंटे पढ़ने लगोगे। एंड उससे क्या हो जाएगा कि आप जो है वो लास्ट के 100 to 200 ranks जो है ऊपर आ जाओगे। मतलब मोस्टली है तो ऐसा होता है कि जैसे जैसे एग्जाम पास में आने लगती है वैसे वैसे बच्चे जो है अपना आपा खो देते हैं, बच्चे जो है अपना फोकस खो देते हैं, बच्चे जो है वो सपने सुहाने एम्स के देखने में खो जाते हैं। लेकिन आप पढ़ाई कम कम होती जाती है जैसे एग्जाम आती है। तो आपको क्या करना है कि साल भर कंसिस्टेंटली 4 to 6 hours पढ़ना है एंड लास्ट के 3 महीने जब बचेंगे तो आपको जो है ये स्प्रिंट करना है, आपको जो है वो अपनी पढ़ाई दुगनी करनी है। Okay, so this was the first. Second मैं आपको बताना चाहूंगा कि सेकेंड में यहाँ पे आता है कि देखो यार, आपको ये समझना पड़ेगा कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होती क्यों है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम इसी चीज के लिए होती है कि आपको उनको एलिमिनेट करना है बच्चों को। तो वो इस हिसाब से सोचते हैं कि हम कैसे बच्चों को एलिमिनेट कर सके। तो आपको एग्जामिनर के माइंडसेट को समझना पड़ेगा, आपको समझना पड़ेगा कि एग्जाम का जो पेपर है वो कैसे सेट होता है। और इसको समझने के लिए आपके पास बेस्ट हथियार है, that is PYQs। तो आपको जब आप बार बार PYQs करोगे, हर एक चीज का PYQ solve करोगे, तो आपको ये समझने आएगा कि बहुत से क्वेश्चन बार बार रिपीट हुए हैं, एक ही कंसेप्ट पे बार बार MCQs आए हैं, तो उसी कंसेप्ट पे आपको जो है वो जोर देना है। उसी PYQs के जरिए आपको एक डायरेक्शन मिल जाएगी। देखो हर कोई कहता है कि स्मार्ट वर्क करो, स्मार्ट वर्क करो, लेकिन स्मार्ट वर्क मतलब ये नहीं कि पढ़ाई कम करो। स्मार्ट वर्क का मतलब ये होता है कि hard work in a proper direction. तो आपको बार बार PYQs करने हैं। PYQs में जो बार बार कंसेप्ट रिवाइज हो रहा है, मतलब रिपीट हो रहा है, उसको बार बार रिवाइज करना है, बार बार रिवाइज करना है। So PYQ is must. PYQ से आपको एक डायरेक्शन मिल जाएगी, आपको इंपॉर्टेंट चैप्टर्स मिल जाएंगे एंड उसी डायरेक्शन में आप चले जाओगे। Then third, देखो यार, Revision is very very important. मैं अपने स्टूडेंट्स को हमेशा कहता हूँ, आप में से भी जो मेरे कुछ ऑफलाइन स्टूडेंट्स होंगे उनको भी मैं कहता हूँ कि बायोलॉजी या केमिस्ट्री ऐसे जो सब्जेक्ट है, it's all about revision. आप जितने टाइम रिवाइज करोगे उतने ज्यादा आपको मार्क्स मिलेंगे। देखो यार, आपने कोई कंसेप्ट पढ़ा या कोई चीज पढ़ी लेक्चर में, लेकिन आप उसको रिवाइज नहीं कर रहे तो आपकी मेमोरी धुंधली हो जाती है। मतलब आपको पेपर जब सामने आता है तो आपको लगता है कि आपको आता है, लेकिन आप जो है वो याद नहीं आ रहा है, या मतलब यार ये तो मैंने पढ़ा था लेकिन इसका आंसर क्या है, ये एंजाइटी आ जाती है एंड आप फिर दो ऑप्शन में कंफ्यूज हो जाते हैं और वहां पे सिली मिस्टेक्स करता हूँ। तो ये हमको करना नहीं है। That's why revision revision revision. जितनी ज्यादा रिवीजन आप करोगे उतना जो है आप आगे जाओगे, ठीक है। फिर आती है फोर्थ एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, that is MCQ practice, ठीक है। एक fear of missing out, FOMO जो है आपको एमसीक्यू प्रैक्टिस में देखने को मिलता है। मतलब मैंने बहुत से बच्चे देखते हैं जिनकी थ्योरेटिकली फिजिक्स काफी स्ट्रांग होती है लेकिन वो एमसीक्यू अटेम्प्ट नहीं कर पाते। तो बच्चा देखो, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में एमसीक्यूज आने वाले हैं और जब तक आप खुद एमसीक्यूज प्रैक्टिस नहीं करते तब तक आपको एग्जाम में एमसीक्यू अटेम्प्ट करना नहीं आएगा। तो फिजिक्स, केमिस्ट्री हो या फिर बायोलॉजी भी हो, आपको क्या करना है, maximum number of MCQ solve करने हैं। आपको एमसीक्यू ओरिएंटेड स्टडी करनी है, ठीक है। जितने ज्यादा आप एमसीक्यू सॉल्व करोगे, जितने ज्यादा आप एमसीक्यूज को अटेम्प्ट करोगे, उतने ज्यादा आप जो है वो आगे जाओगे, उतने ज्यादा जो है वो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और उतनी ही कम आप सिली मिस्टेक्स करोगे एग्जाम में। So MCQ practice is very very important. आपको एमसीक्यू प्रैक्टिस किसी भी हाल में मिस नहीं करनी है। Last and but very very important point, it's all about destiny, ठीक है। मतलब बच्चे क्या करते हैं, सपनों में खो जाते हैं या बच्चे फियर में रहते हैं कि यार मैं कर रहा हूँ, हार्ड वर्क कर रहा हूँ, लेकिन यार नहीं हुआ तो, यार ऐसा हुआ तो, यार वैसा हुआ तो। देखो ये चीज आपको समझनी पड़ेगी कि MS Dhoni क्यों बने हैं, या बड़े बड़े लोग बड़े बड़े लोग क्यों बने हैं, MS Dhoni क्यों हम उनका मानते हैं, MS Dhoni के हम फैंस क्यों है। सिंपल सी चीज़ है, हम इसी चीज के लिए फैन है कि वो प्रेशर सिचुएशंस में काम रहते हैं। तो आपको भी क्या करना है, जब भी आप एग्जाम देने जाओगे तो आपको काम रहना है। आपको ये माइंडसेट दिमाग में लगाना है कि मेरे हाथ में मेहनत है, मेरे हाथ में फल नहीं है, ठीक है। तो आप जितनी ज्यादा मेहनत करोगे उतना ही आपको फल मिलेगा, ठीक है। तो इसीलिए इस एंजाइटी में कि यार मेरे को मिलेगा कि नहीं, मेरे को मार्क्स मिलेगा कि नहीं, मेरे को एम्स मिलेगा कि नहीं, मेरे को टॉप 100 रैंक मिलेगा कि नहीं, इस चक्कर में मत पड़ो। हार्ड वर्क एंड इस प्रोसेस के ऊपर ध्यान दो। जितना ज्यादा प्रोसेस के ऊपर ध्यान दोगे उसका ही उतना अच्छा उसका आउटकम आएगा, ये मैं लिख के देता हूँ। सो कीप काम यार, कीप कूल। मैं हमेशा अपने बच्चों को कहता हूँ कि don't be serious, be sincere. Right time पे राइट काम करो, चिल करो, फन करो, मूवीज देखो, लेकिन राइट टाइम पे राइट टाइम करो, ठीक है। मतलब जब पढ़ाई का टाइम तो पढ़ाई करना है, मूवी का टाइम तो मूवी देखना है।
कोई मतलब ज्यादा कोई भी चीज नहीं करनी, हर चीज को बैलेंस में रखना है। सो स्टे काम एंड पढ़ते रहो। Okay, and for more such videos एक तो मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज। टेलीग्राम चैनल का नेम है डॉक्टर शुभम मुले। यहाँ पे आपको बहुत सारे पीडीएफ्स एंड बहुत सारी चीजें यहाँ पे मिल जाएंगी, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है। मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हो, आपकी अगर कुछ क्वेरीज है वहां पे भी कर सकते हो। And last but not least, इस चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलो, ताकि क्वालिटी कंटेंट आप तक हमेशा पहुंचता रहे। सो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।